हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Uttarakhand education universe YouTube channel पे। तो दोस्तों, आज एक प्रेस के माध्यम से एक शॉर्ट नोट जारी किया गया है, जो हमारे उत्तराखंड में विभिन्न विभागों से संबंधित जितने भी पदों में अभी विज्ञप्तियां निकलनी हैं, उन सभी के जो बारे में ये नोटिस है वो जारी करा गया है। यानी कि अखबार के माध्यम से आयोग के द्वारा इन पदों पर कैलेंडर जारी करने का आदेश जारी किया गया है। तो दोस्तों, चौदह नई भर्तियों का करेगा आयोग कैलेंडर जारी जल्द, यानी कि जो Uttarakhand UKSSSC है दोस्तों, आप लोगों ने देखा होगा बीच में बहुत ज़्यादा संदिग्ध हो गया था आयोग, क्योंकि उस समय काफ़ी बवाल मच गया था और जिस तरीके से स्नातक स्तरीय परीक्षा में गड़बड़ियां देखने को मिली थी, तो कहीं ना कहीं कोई नहीं समझ पा रहा था कि दोबारा से अपनी बागडोर संभाल पाएगा UKSSSC. तो दोस्तों, UKSSSC ने अपना जो काला दाग लगा था उसको साफ करने के बाद अभी फिर से निर्णय लेने को तैयार हो गया है, अभी सक्षम हो चुका है कि अब वो नई परीक्षाएं कराएगा। यानी कि चौदह नई भर्तियां हैं जो अभी तक भी लटकी हुई हैं। आयोग कह रहा है कि वो भर्तियां जल्दी करा देगा, बस शासन से उसको अनुमति मिलने की देरी है। आज का जो नोटिस है वो लगभग चौदह भर्तियों के बारे में आयोग ने बात करी है और आठ सौ से ज़्यादा पदों पर UKSSSC करेगी करेगा भर्तियां, ऐसा उसका कहना है। दोस्तों, ये जो आठ सौ से ज़्यादा पदों पर UKSSSC करेगा भर्तियां की नोटिफिकेशन है, ये लगभग अगस्त में आपको देखने को मिलेगा। जहां तक कनिष्ठ सहायक के आठ सौ पदों की बात करी जा रही है अभी तक की, जिसमें से आपके पाँच सौ पद जो हैं वो कनिष्ठ सहायक के हैं, उसके बाद तीन सौ जो पद हैं वो हमारे टंकण के भी देखने को मिले हैं। ये हमें सिर्फ किसी जानकारी के माध्यम से ही हम आपको बता रहे हैं। अभी जो हमें पुख्ता उसकी न्यूज़ है वो अभी मिली नहीं है, तो जितनी हमें खाली कलेक्ट है जो जानकारी उसी के माध्यम से मैं आपको बता रहा हूँ। बात करेंगे आज के इस नोटिफिकेशन के बारे में कि आयोग के द्वारा किन चीज़ों के बारे में कहा गया और UKSSSC किन चीज़ों का दावा कर रहा है, उन चीज़ों के बारे में मैं आपको अवगत कराता हूँ। पेपर लीक के सदमे से निकलकर नई जो पुरानी भर्तियों को आयोग ने अंजाम दे चुका है। उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग UKSSSC जल्द ही चौदह नई भर्तियां शुरू करने जा रहा है। अगले सप्ताह आयोग इनका कैलेंडर जारी करेगा। दोस्तों, एक सप्ताह की बात है, लगभग एक सप्ताह के अंदर ये जारी कैलेंडर कर देगा, ऐसा इसका कहना है। ये परीक्षाएं राज्य लोक सेवा आयोग को दी गई तेरह भर्तियों से अलग होंगी। दोस्तों, जो हमारे लोक सेवा आयोग की तरफ लटकी हुई भर्तियां अभी जो हुई नहीं हैं, वो भर्तियां ये नहीं हैं, ये अलग सी भर्तियां हैं। सबसे बड़ी खुशखबरी आप लोगों के लिए है जो UKSSSC के पास हैं। ये जो तेईस भर्तियां हैं दोस्तों, जो तेईस भर्तियां थी वो लोक सेवा आयोग को दी थी, लेकिन जो ये चौदह भर्तियां हैं ये हमारी UKSSSC को मिलेंगी, ऐसा कहना है। पिछले साल अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के स्नातक स्तरीय परीक्षा कई भर्तियों के पेपर लीक होने के बाद हड़कंप मच गया था। बड़े पैमाने पर कार्यवाही हुई जिसमें पेपर लीक के आरोपी जेल गए थे। राज्य सरकार ने UKSSSC की तेईस भर्तियां उत्तराखंड लोक सेवा आयोग को सौंप दी थी। UKSSSC के नए अध्यक्ष जीएस मर्तोलिया को जिम्मेदारी दी गई, जिन्होंने पेपर लीक वाली भर्तियां दोबारा रिकॉर्ड समय में निर्विवाद करवा दी।
कई भर्तियों को अंतिम चयन सूची भेजी जा चुकी है। इस जांच, इस बीच 23 से हटकर बची हुई भर्तियों के प्रस्ताव अधियाचन आयोग के पास थे। एलटी भर्ती का नया प्रस्ताव आयोग को मिला है, लिहाजा पुरानी सभी भर्तियां निपटाने के बाद अब आयोग 14 नई भर्तियों की तैयारी में जुट गया है। इसमें 800 से ज़्यादा पद भरे जाएंगे। आयोग अगले सप्ताह इनका कैलेंडर जारी करेगा, जिसमें हर भर्ती के लिए तिथियां निर्धारित कर दी जाएंगी। दोस्तों ये बहुत बड़ा नोटिफिकेशन है, यानी कि एक हफ्ते के अंदर आयोग के द्वारा ये कैलेंडर जारी कर दिया जाएगा, ऐसा UKSSSC का कहना है। जीएस मर्तोलिया जी ये कह रहे हैं कि जितने भी जो विवादित भर्तियां थी उन सभी विवादित भर्तियों को इन लोगों ने अंजाम दे चुके हैं। और बात भी सही है, आप लोगों ने देखा होगा एग्जाम करने के तुरंत आंसर की आ जाती है और तुरंत पाँच से छः दिन में उसका रिजल्ट भी जारी कर दिया जाता है। आज आप लोगों ने देखा होगा इससे पहले जो सात सौ इकसठ प्रकरण कनिष्ठ सहायक था उसको ज्वाइनिंग मिल चुकी है। साथ ही अगर बात करें बीडीओ बीपीडीओ भर्ती की तो दोस्तों उसमें भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हमारे चालू हैं। और साथ ही अगर बात करेंगे उसके साथ साथ में जो हमारी फॉरेस्ट दरोगा की जो भर्ती थी तो उस पर भी कहीं ना कहीं दौड़ और देखने को अभी मिलेगी आप लोगों को। तो दोस्तों लगभग आयोग के पास अभी सारे ही जो पद हैं वो अभी रिक्त हैं और कोई भी भर्ती आयोग के पास नहीं है, आयोग एकदम खाली बैठा हुआ है। तो नई भर्ती की तैयारी उन लोगों ने कर दी है। अगर बात करें नई भर्ती के लिए आयोग हुआ तैयार तो इस पर क्या कहा गया है मैं उसके बारे में भी आपको अवगत कराऊंगा। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने नई भर्तियों में किसी तरह की गड़बड़ी में बचने की पुख्ता इंतजाम किए हैं। आयोग के भीतर काम करने वाले कर्मचारी अधिकारियों के लिए एसओपी जारी की गई है। परीक्षा में जुड़े हर कदम पर आयोग सतर्कता बरत रहा है। आयोग के अध्यक्ष जीएस मर्तोलिया का कहना है कि अभी तक उन्होंने स्नातक स्तरीय परीक्षा, कनिष्ठ सहायक व मुख्य आरक्षी, पुलिस दूरसंचार सहायक अध्यापक, फॉरेस्ट गार्ड आदि भर्तियों से जुड़ी प्रक्रिया पूरी कर दी है। इनमें कई भर्तियों की अंतिम चयन सूची भी विभाग को भेज दी है। हमारी जो समूह गौ की भर्तियां राज्य लोक सेवा आयोग के पास हैं, उनकी करीब चौदह नए भर्तियां शुरू करने जा रहे हैं। इनके लिए जल्द ही कैलेंडर जारी किया जाएगा। सभी भर्तियां पूर्ण शुचिता, पारदर्शिता, सुरक्षा के साथ कराई जाएंगी। जीएस मर्तोलिया, अध्यक्ष, अधीनस्थ सेवा चयन आयोग। तो दोस्तों मेन जो मुद्दा है वो अभी गर्म देखने को मिलने वाला है। कहने का मतलब ये है उत्तराखंड में जो थके हारे अभ्यर्थी थे, जो सिलेक्शन के मारे अभ्यर्थी थे, कई सालों से मेहनत कर रहे थे, कई सालों की मेहनत के बाद भी कहीं ना कहीं रुक गए थे। अभी के समय पे एक घंटा भी उनका जिनका पढ़ने का मन नहीं लग रहा है, बिना पदों को देखते हुए कि हम तैयारी किस चीज़ की करें, तो आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी ये देखने को मिलने वाली है। आप लोग ये गौर कीजिएगा कि इस भर्ती में जो अगर चौदह नई नई अगर भर्तियां आती हैं तो इन चौदह नई भर्तियों में दोस्तों उत्तराखंड पुलिस दरोगा, पुलिस आरक्षी और बीडीओ बीपीडीओ की भी जीएस मर्तोलिया जी के द्वारा बात करी गई है। कनिष्ठ सहायक 800 पदों की बात करी गई है, एलटी भर्ती की इसमें बात करी गई है, यानी कि तमाम भर्तियां हैं दोस्तों इसमें, नर्सिंग भर्तियां इसमें आप लोगों को देखने को मिलेंगी। इस बीच इतनी भर्तियां इसमें देखने को मिलने वाली हैं कि आप लोगों के पास पढ़ने के लिए अभी अब समय कम पड़ने वाला है।
तो आप लोग लग जाइए अपनी तैयारी पे। जब कहीं पर अगर आप लोगों का रुका था तो इस बार ज़रूर उस चीज़ को अचीव करिएगा। और साथ ही जो ये विज्ञप्ति है UKSSSC ने जारी किया है दोस्तों, प्रेस नोट के माध्यम से आपको इन चौदह भर्तियों के बारे में कैलेंडर जारी करने की बात कही गई है। तो साथ ही अगर बात करेंगे तो इन आठ सौ पदों पर आपको इसी हफ्ते यानी कि एक हफ्ते के अंदर अंदर आप लोगों को यहाँ पर विज्ञापन भी देखने को मिलने वाला है। तो दोस्तों देखते हैं कि एक हफ्ते के अंदर ये विज्ञापन जो हमारा विज्ञप्ति है ये प्रसारित होती है नहीं होती है, कितने पदों पर किस पोस्ट के लिए होती है, उसके बारे में फिर बात करेंगे। तो दोस्तों यदि अगर आप लोगों को ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई हुई हो तो आप लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ चैनल को ज़रूर शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। धन्यवाद।